Poco M2 device के लिए एक नया अपडेट आ चुका है 12.5.5 के Enhanced Edition का, जिसे फ़िलहाल मैं कुछ देर से यूज कर रहा हूं और इसे मैंने अपडेट कर लिया है अपने फ़ोन के अंदर। और आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि इस अपडेट में हमें क्या कुछ नया देखने को मिलता है, या इस अपडेट को आपको इंस्टॉल करना चाहिए, फ़ोन को अपडेट करना चाहिए, या फिर आपको वेट करना चाहिए नेक्स्ट अपडेट का, इससे रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करते रहिए और क्या कुछ है स्पेशल इस poco m2 के नए अपडेट के अंदर, वो सब कुछ आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। सबसे पहले इस अपडेट के अगर आप स्क्रीनशॉट को चेक करोगे तो दिखाई देता है 12.5.5, जिसका साइज 451 MB है, जिसमें इन्हेंस का टैग लगा हुआ है। और इसे मैंने मॉर्निंग में ही जो अपडेट कर लिया था, क्योंकि ये मॉर्निंग में मुझे नज़र आया, जबकि कुछ यूजर्स को एक दो दिन पहले ही मिल गया था। क्योंकि जब भी कोई अपडेट आता है ना तो रैंडम यूजर्स को धीरे धीरे करके दिया जाता है, सभी को एक साथ नहीं मिलता। तो ऐसा भी हो सकता है कि जब ये वीडियो आप वॉच करो आपको ये अपडेट ना मिला हो या उसी समय मिला हो, तो आप कमेंट करना कि क्या ये अपडेट आपको मिल गया या फिर अभी तक नहीं मिला है। और जब भी कोई नया अपडेट रोल आउट होना शुरू होता है ना, तो उसका मैं क्विक इन्फॉर्मेशन है जो अपने चैनल पे प्रोवाइड कर देता हूँ। तो अगर आपको इसी तरह का वीडियो चाहिए, रिव्यू चाहिए, तो मेरे चैनल को भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे आप सेट जरूर कर लेना। और रही बात कि भाई अगर आप है जो चाहते हो कि क्विक इन्फॉर्मेशन मिले जैसे अपडेट आए, ताकि आप भाई अपडेट कर पाओ, अपडेट मिस ना हो, तो मेरा ये जो शॉर्ट चैनल है इसे भी आप सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी कोई इन्फॉर्मेशन आता है ना, मैं यहाँ पे क्विक वीडियो दे देता हूँ नोटिफिकेशन के रूप में, ताकि आपको पता चल पाए और आप अपडेट मिस ना कर सको। जैसे कि आप देख सकते हो वन डे पहले मैंने 12.5.5 का इन्फॉर्मेशन दे दिया था, आज फिर से रोल आउट हुआ, फिर से मैंने दिया है कुछ देर पहले, और अभी पोको M3 का रोल आउट हुआ है। तो जब भी कोई अपडेट रोल आउट होता है ना, तो मैं यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ ताकि आप अपडेट मिस ना कर सको। तो अगर इस अपडेट की बात करें ना, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने को मिलता है अबाउट के अंदर, जो कि बिल नंबर चेंज हो चुका है, और सिक्योरिटी पैच जो कि आ चुका है हमारा है जो वन जैन का, जो कि लेटेस्ट है, बट अगर करंट के टाइम को देखें तो ये थोड़ा सा ओल्ड ही है, क्योंकि फैब ख़त्म होने वाला है और यहाँ पे भाई वन मंथ बैक का सिक्योरिटी पैच मिला है। यहाँ पे आप देखोगे जो रैम है, यहाँ पे जो वन जी बी एक्स्ट्रा ऐड किया गया मेमोरी एक्सटेंशन, उसके साथ यहाँ पे इंक्लूड शो हो रहा है, जो कि I think पहले नहीं था। तो six plus one G B यहाँ पे देखने को मिलता है, आपका टू जी बी होगा तो टू शो करेगा। अगर चेंजलॉग की बात करें तो चेंजलॉग में ज़्यादा कुछ मेंशन नहीं है, बस सिक्योरिटी पैच अपडेट किया गया है और इंक्रीज किया गया है सिस्टम के सिक्योरिटी को। इसके अलावा कुछ ये लोग लिखते ही नहीं है चेंजलॉग के अंदर। लेकिन अगर यहाँ पे हम बात करें कि बाकी आखिर क्या कुछ नया आया है, तो अगर हम यहाँ पे ऐप्स के अंदर आते हैं तो यहाँ पे अभी भी आपको अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप्स का है जो फीचर्स देखने को नहीं मिलता, लॉक्ड है, पता नहीं कभी अनलॉक करेंगे। और ये फीचर्स तो पहले से हमें मिलता हुआ आया है, जिसे मैंने कुछ चीज़ों को लॉक कर दिया यानी ऑफ कर दिया यानी डिसेबल कर दिया है। एडिशनल के अंदर मेमोरी एक्सटेंशन आता है, जिसकी वजह से पिछले वाले अपडेट में बहुत सारे यूजर्स कह रहे थे भाई बैटरी ड्रेन थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल रहा था, तो इसलिए मैंने इसे ऑफ कर दिया था और ऑफ करके यूज़ किया तो मुझे बैटरी ड्रेन देखने को नहीं मिला। लेकिन इस अपडेट के अंदर क्या बैटरी ड्रेन होता है या नहीं वो तो कुछ दिन यूज करने के बाद ही पता चल पाएगा, तो इसलिए आप वेट करना, लॉन्ग टर्म का वीडियो में लेके आऊँगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगने वाला है, तो इसलिए मैंने इसे ऑन कर दिया है। उसके बाद देखते हैं कि बैटरी कैसा हमारा काम करता है, कुछ प्रॉब्लम आता है या फिर नहीं आता। बाकी जितने भी डिवाइसेज है जिनको 12.5 का इन्हेंस एडिशन का अपडेट मिला है उन सभी को बैटरी के अंदर प्रोफाइल देखने को मिला है, जैसे कि सेविंग का, बैलेंस का और परफॉर्मेंस का, जो कि अभी तक poco m2 वाले यूजर्स को देखने को नहीं मिला। कि आपको मिला है या नहीं बता देना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि भाई कुछ को मिलता है कुछ को नहीं मिलता, तो ये चीज़ें अभी तक यहाँ पे नहीं आई है, अगर आ जाती तो ज़्यादा बेटर रहता। साथ साथ यहाँ पे टेम्परेचर पे आपको नंबर दिखाई देगा कि कितना आपका फ़ोन कूल है, हीट है या जो कुछ भी है वो सारी चीज़ें। और यहाँ पे मैंने सिक्योरिटी का जो लेआउट है वो भी चेक किया है, यानी गेम टर्बो और टूल बॉक्स का, उसमें मुझे थोड़ा सा बदलाव देखने को मिला है जो कि पहले I think नहीं था, जो कि इस अपडेट के बाद आया है। तो अगर हम स्पेशल फीचर्स में आते हैं, अपने टूल बॉक्स में जाते हैं और यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट करते हैं, जैसे गैलरी, गैलरी पे आते हैं और गैलरी पे इन कर जाएंगे तो यहाँ पे जो टूल बॉक्स है ना, यहाँ पे आप देखोगे टूल बॉक्स का जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो चुका है, लेआउट चेंज हो चुका है और यहाँ पे सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं कुछ इस तरीके से, जो कि आप यूज करना चाहते हो पॉपअप में यूज कर सकते हो। और ये सेम चीज़ है जो गेम टर्बो के साथ भी हुआ है, जिसे मैंने एक्टिवेट कर रखा है अपने सीपीयू थ्रोटल के ऊपर, जो कि मैंने यहाँ पे रन किया था। तो यहाँ पे आप देखोगे कि इसका भी जो लुक बिल्कुल ही चेंज हो चुका है और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है परफॉर्मेंस और बैलेंस चेंज करने का ऑप्शन, और इन दोनों को भी मैंने चेक कर रखा है कि इसके बाद क्या रिजल्ट मिलता है, जो कि मैं आगे आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो लेआउट चेंज हो चुका है, बट यहाँ पे वॉइस चेंजर अभी तक नहीं आया है और I think आएगा भी नहीं, लेकिन आ जाता तो भाई काफ़ी मज़ा आता है यूज करने में, क्योंकि बहुत सारे यूजर्स भाई वॉइस चेंजर का वेट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अभी तक देखने को नहीं मिला। इसके अलावा अगर हम वापस आते हैं सेटिंग के अंदर तो कुछ भी खास मुझे यहाँ पे नया देखने को नहीं मिला ऐसा चेंज जो कि इस अपडेट के अंदर आया हो। लेकिन यहाँ पे अगर हम अपने स्क्रीनशॉट की बात करें ना, तो आप स्क्रीनशॉट क्लिक करोगे, इस पर टैप करोगे तो यहाँ पे एडिट के कुछ नए टूल्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जो कि I think आपने गैलरी को मैनुअली अपडेट करके इसे एक्टिवेट कर लिया होगा, अदरवाइज नहीं किया है तो इस अपडेट के बाद आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो आप बताना कि इसे आपने पहले एक्टिवेट कर लिया था या फिर इस अपडेट के बाद आपको है जो ये देखने को मिला है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे ज़रूर नोटिस होने वाली है। उसके बाद बाकी अगर हम डिटेल्स की बात करें कि क्या कुछ मिलता है, तो चलिए एक फ़ोटो को पहले हम पिक करते हैं यहाँ पे। तो आ जाते हैं अपने स्क्रीनशॉट के ऊपर और यहाँ पे मोर पे जाते हैं। तो आप देखो इसका जो फॉन्ट है ये थोड़ा बोल्ड हो चुका है, जो कि पहले हल्का लाइटर था। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है प्रोटेक्टिव वाटर मार्क, जिससे आप किसी भी फोटो पे कॉपीराइट जैसा नाम डाल के है जो टेक्स्ट को अप्लाई कर सकते हो, ताकि डॉक्यूमेंट्स कहीं पे भी जाए ना तो वहाँ पे आपका कॉपीराइट है जो लगा हुआ रहे, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कॉपी लिखा हुआ है, बाकी यहाँ पे do not लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आप रीनेम करके है जो डाल सकते हो। तो ये इंप्रूवमेंट आ चुका है। बाकी अगर टेस्टिंग के स्कोर की बात करें क्या कुछ हमें देखने को मिलता है, तो आ जाते हैं हम यहाँ पे, जो कि ये सीपीयू थ्रोटल अपडेट करने के बाद मैंने चेक किया 93 का, जिसमें आप देख सकते हो मैक्स और मिनिमम कितना देखने को मिल रहा है। और उसके बाद मैंने जो परफॉर्मेंस को थोड़ा बूस्ट कर दिया गेम टर्बो का यूज करते हुए, तो ये चला गया हमारा 85, यानी अब जाने के बजाय ये उल्टा डाउन हो गया। तो भाई गेम टर्बो में जो परफॉर्मेंस मोड दिया गया ना वो रियल में अभी काम नहीं कर रहा है। उसके बाद अगर हम गीकबेंच की बात करें तो आप देख सकते हो सिंगल और मल्टी कोर काफ़ी बेटर है अगर ओल्ड वाले से कंपेयर करें तो। अगर आपको बिलीव नहीं है तो चलिए मैं आपको यहाँ पे गीकबेंच का जो बाकी हिस्ट्री है वो आपको शो कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने गीकबेंच को ऑन कर लिया है और आते हैं अब इसके हिस्ट्री के ऊपर। तो आप यहाँ पे नोटिस करोगे जो कि 28 फैब का जो कि आज के डेट का है और ये पिछला अपडेट आया था उस समय। तो आप देखते हो सिंगल कोर के अंदर आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है और मल्टी कोर के अंदर भी, तो यहाँ पे दोनों में आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। तो ओल्ड अपडेट के कंपेरिजन में यहाँ पे रियल में इंप्रूव हुआ है, जो कि देख के भाई काफ़ी अच्छा लगा कि चलो कुछ तो नया हमें देखने को मिल जाता है। और ये है हमारा अनटूटू जो कि पहले बार का है, यानी अपडेट से पहले का, और जब मैं अपडेट करता हूँ उसके बाद का है। तो इसमें कुछ खास चेंज नहीं हुआ है, सबको सिमिलर देखने को मिलता है। लेकिन हीटिंग पहले 3.3 था और यहाँ पे 2.2 आ चुका है। बैटरी 2% था लेकिन यहाँ पे 4% है, तो बैटरी तो थोड़ा ज़्यादा इसने ड्रॉप डिटेक्ट किया है, लेकिन लॉन्ग यूज के बाद ही हमें पता चल पाया कि बैटरी किस तरीके से यहाँ पे है जो काम करता है। तो ओवरऑल मिक्स टाइप का यहाँ पे परफॉर्मेंस रिजल्ट देखने को मिलता है, किसी में कुछ ज़्यादा है किसी में कुछ कम है, लेकिन लॉन्गर यूज के बाद ही हमें पता चल पाएगा कि एक्चुअली में भाई यहाँ पे क्या कुछ चेंज किया गया है। और यहाँ पे मैं ओल्ड कंट्रोल सेंटर इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि न्यू में अभी तक डेटा यूजेज का भाई ऑप्शन आया ही नहीं है। जब आ जाएगा जब यूज कर लेंगे, बट अभी भाई इंडिया में आएगा कि नहीं आएगा इसका कोई भी उम्मीद नहीं है। तो हमें तो भाई ओल्ड कंट्रोल सेंटर ही यूज करना पड़ेगा अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है डेटा यूजेज तो। और यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रांसपेरेंट वगैरह नहीं है, ब्लर देखने को मिलता है पूरा, तो इसमें भी अभी आपको कमियाँ ही देखने को मिलती है। और यहाँ पे वॉल्यूम स्लाइडर में जो पहले स्टटर हल्का फुल्का देखने को मिलता था ये काफ़ी हद तक डाउन हो चुका है, काफ़ी स्मूथली बाहर आ जाता है। तो ऐसे छोटे मोटे कई सारे चेंज किए गए हैं। तो बस आज के लिए इतना ही सा था, जो कुछ भी था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। फिर भी इसके अलावा कुछ नया फीचर्स आप नोटिस करते हो इस अपडेट के अंदर तो कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि दोस्तों को भी पता चल पाए कि भाई हाँ आखिर क्या नया और आया है स्पेशल। और उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक करोगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको ये बैक स्क्रीन चाहिए ना तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लो, वहाँ पे बैक स्क्रीन और कवर का आपको है जो प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जहाँ से आपको सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाएगी जो कि आप अपने फ़ोन के लिए बाई करना चाहते हो। तो बस इतना ही सा था। Thanks for watching, bye bye.